Very good morning everybody, मैं सभी का स्वागत करता हूं physics gyaan mukesh nayak चैनल पे। आज हम लोग डिस्कशन करने जा रहे हैं क्लास ट्वेल्व का Physics में सेमीकंडक्टर 16 नंबर का चैप्टर है Semiconductor Devices. एक्चुअल में भैया आप लोग सेमीकंडक्टर इलेवेंथ में आधा चैप्टर पढ़ चुके हो और आधा चैप्टर आप ट्वेल्थ में पढ़ना है। सर इलेवेंथ में तो हम तो पढ़ाई नहीं करते, आप कैसे करें? कुछ टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, मैं बेसिक नॉलेज आपका क्लियर करने की कोशिश करूंगा। ओके, खाली बने रहना, वीडियो तो अंत तक देखना, नए इस वीडियो पे तो शेयर करना है, लाइक करना है और सब्सक्राइब भी करना है। तो चलो बच्चों, आज के वीडियो को हम लोग स्टार्ट करने जा रहे हैं, क्योंकि ये चैप्टर जीवन में, हमारे जीवन में, आपके जीवन में बहुत बड़ा बदलाव आ रहा है। क्यों सर? जो आप लोग देख रहे हो ना मुझे, ये सेमीकंडक्टर के कारण हो रहा है। क्यों? हम जो फोन इस्तेमाल कर रहे हैं या किसी के पास लैपटॉप होगा, किसी के पास पीसी होगा, जो भी डिवाइस है, अरे क्या है इसके अंदर सब कुछ सेमीकंडक्टर है। और इसी के कारण आप, मैं, सब लोग एक दूसरे से ज्वाइन हो, कॉल करते हो, देखते हो। बहुत सारे डिवाइसेस मैक्सिमम सेमीकंडक्टर के ऊपर ही डिपेंड है भैया। सेमीकंडक्टर ना होता तो हम लोग इतने डेवलप ना होते, ना मॉडर्न Physics पढ़ते। तो इसी के कारण भैया, इसके पहले की भी पुरानी Physics थी, लेकिन वो थोड़ा इतनी एडवांस नहीं थी यार। जो आज जो मजा आने वाला है ना, इस चैप्टर में बहुत मजा आने वाला है। है थ्योरी, लेकिन इंटरेस्टेड थ्योरी पार्ट है बच्चों, इंटरेस्टेड थ्योरी पार्ट, क्योंकि हम लोग बहुत सारा Physics इस्तेमाल कर रहे हैं लेकिन पता ही नहीं होता है। तो चलो आज के सेमीकंडक्टर डिवाइस के तरफ हम लोग बढ़ने जा रहे हैं। कुछ ऐसी चीजें होंगी कि ये चैप्टर में नहीं होगी, आप बोलेंगे सर नहीं है तो पढ़ा रहे क्यों? क्योंकि आपका नॉलेज अगर अच्छा हो तो इस चैप्टर को आगे बढ़ाने में मजा आने वाला है। क्योंकि इलेवेंथ में, सर इलेवेंथ का नाम लेके बोर मत करो, क्योंकि हम लोग इलेवेंथ पढ़ते नहीं है। Eleventh is a rest year समझ के चलते हैं, ऐसा मत करना। चलो तो मैं आपको कुछ अप्रोच दूंगा। पहले कंडक्टर, सेमीकंडक्टर एंड इंसुलेटर क्या है चीज बढ़ाएंगे आगे, बाद में फॉरवर्ड रिवर्स बायस क्या होता है, ये डायोड क्या होता है, और बाद में हम लोग Introduction की तरफ से थोड़ा-थोड़ा आगे बढ़ेंगे। तो सबसे पहले यहां पे कंडक्टर क्या होता है बताएंगे, ठीक है। यहां पे लिखेंगे हम लोग सेमी कंडक्टर और यहां पे इंसुलेटर, बैड कंडक्टर जो भी बोलते हो, ठीक है, इंसुलेटर बोलो, ठीक है। तो सबसे पहले कंडक्टर मतलब क्या, जिस डिवाइस में से करंट फ्लो होता है, जिसमें से होता नहीं होता है, ना घर का ना घाट का, बीच में का, और इसमें से करंट फ्लो होता नहीं है। इसकी रजिस्टिविटी, इसकी रजिस्टिविटी जो है वो बहुत कम होती है, इसकी मीडियम लेवल पे होती है, इसकी सबसे ज्यादा रजिस्टिविटी होती है। कंडक्टिविटी इसकी सबसे ज्यादा है, इसकी मीडियम, इसकी कंडक्टिविटी ना के बराबर नहीं होती है, है ना। हम लोग एक्चुअल में ये नहीं पढ़ेंगे, हम लोगों को कुछ अलग बोलना है। क्या इसको हम लोग एनर्जी बैंड स्ट्रक्चर के हिसाब से बोलने वाले हैं। क्या एनर्जी, हमने एटम मॉलिक्यूल न्यूक्लिया में पढ़ा था, एक सिंगल एटम रहा, सिंगल जैसे कि, अ, सिंगल इलेक्ट्रॉन रहा तो सिंगल एटम नहीं बोलेंगे, ठीक है ना। और आइसोलेटेड एटम की बात करेंगे, आइसोलेटेड बोल सकते हैं, है ना। तो आइसोलेटेड एटम में एनर्जी बैंड है, पता है ना, 13.6, 3.4 माइनस में 1.51, ये जो चीजें हैं। तो यहां पे क्या होता है कि एटम सिंगल नहीं होता, आइसोलेटेड एटम नहीं होते, बहुत सारे एटम्स होते हैं उस सब्सटेंस में, तो इसी के कारण बैंड बनता है। ये लोग में पढ़ना पड़ेगा थोड़ा। तो इसमें दो बैंड्स होते हैं, एक होता है valence band, VB band, valence band, जो आउटर मोस्ट सेल इलेक्ट्रॉन्स होते हैं वही एक दूसरे से आजू बाजू में देख सकते हैं, आजू बाजू के इलेक्ट्रॉन से इससे कुछ रिलेशन बनाना चाहते हैं, जो आउटर हो, जो अंदर हो वो नहीं कर सकते। तो आउटर ऑर्बिट में जो इलेक्ट्रॉन्स होते हैं उसको वैलेंस बैंड कहते हैं, वैलेंस इलेक्ट्रॉन्स कहते हैं। और एक होता है कंडक्शन बैंड, और ये conduction band and valence band होते हैं ओवरलैप, मतलब इसमें जो फॉरबिडन एनर्जी गैप जो होता है वो जीरो होता है। इसीलिए वैलेंस बैंड से कंडक्शन बैंड में इजीली इलेक्ट्रॉन जंप करते हैं, और जंप किया तो electric field apply such a substance किया तो आपका करंट फ्लो हो जाता है इजीली। इसी को हम कंडक्टर कहते हैं as per class 11 semiconductor device के हिसाब से। बात समझ में आ रही? Valence band and just upper band होता है, वैलेंस बैंड के ऊपर कंडक्शन बैंड, लेकिन ये होते हैं एक दूसरे के ऊपर ओवरलैप। ओवरलैप होने से इलेक्ट्रॉन इजीली जा सकते हैं valence band to conduction band, लेकिन फ्री तो होता है इलेक्ट्रॉन, ठीक है, लेकिन उसका कोई एक वे नहीं होता है। अगर फ्लो चार्ज हो जाए तो उसमें करंट फ्लो हो सकता है, तो मैंने इलेक्ट्रिक फील्ड अप्लाई करने से इसमें से करंट फ्लो हो सकता है। रही बात, चलो यही इंसुलेटर पे आ रहा हूं मैं। इंसुलेटर में ये जो कंडक्शन बैंड है और ये जो वैलेंस बैंड है, वैलेंस बैंड, इसमें फॉरबिडन एनर्जी गैप जो होता है इसको ईजी से दिखा सकते हैं, वो ग्रेटर देन 5 इलेक्ट्रॉन वोल्ट। देखो अलग अलग बुक्स में अलग अलग है, मैं आपको आर्बिट्री वैल्यू से पढ़ा रहा हूं। ये गैप ज्यादा है, कौन सा? Forbidden energy gap. देखो यहां पे गैप ही नहीं था बीच में, यहां पे गैप है। यहां पे अगर इलेक्ट्रॉन होए वैलेंस बैंड में, कंडक्शन बैंड तो एम्प्टी यहाँ पे, अगर एनर्जी दी भी तो इलेक्ट्रॉन जाके जंप करने की कोशिश करेंगे लेकिन जा ही नहीं पाते। जैसे कि आपको डायमंड का 5.5 इलेक्ट्रॉन वोल्ट, 5.5 इलेक्ट्रॉन वोल्ट इसका एनर्जी गैप होता है। किसका? डायमंड की बात कर रहा हूं। तो इलेक्ट्रॉन यहां से यहां पहुंच ही नहीं पाता। अगर इलेक्ट्रिक फील्ड यहां पे अप्लाई की तो कोई फायदा होने वाला है क्या? बिल्कुल नहीं भैया, क्योंकि कंडक्शन बैंड में अगर इलेक्ट्रॉन फ्री ना हो तो फ्लो ही नहीं होगा इलेक्ट्रॉन। अगर इलेक्ट्रॉन फ्लो ना हो तो करंट कैसे फ्लो होगा? नहीं होने वाला है। बात समझ में आ रही है? मतलब इंसुलेटर में ये forbidden energy gap is greater than 5 electron volt. वैसे तो 3 4 इलेक्ट्रॉन वोल्ट बोलते हैं यार, आर्बिट्रेरी वैल्यू। मैं डायमंड की बात कर रहा हूं इसलिए डायमंड में 5.5 इलेक्ट्रॉन वोल्ट है। इससे अगर ज्यादा इलेक्ट्रॉन वोल्ट, कुछ बीच में 3 लिखा है, है ना, ओके, तो ज्यादा गैप होने से इलेक्ट्रॉन जंप करने की कोशिश करता है, यहां जाएगा दोबारा वापस, दोबारा वापस, जा ही नहीं पाएगा, गैप ज्यादा है ना, गैप ज्यादा है, इसलिए इलेक्ट्रॉन ना फ्लो होना मतलब करंट ना फ्लो होना, ऐसे सब्सटेंस को हमने इंसुलेटर कहा था। अब यहां पे सेमीकंडक्टर में क्या है, ये जो गैप है सीबी बैंड और ये वीबी बैंड, इसका जो गैप है वो एनर्जी गैप जो है वो लेस देन है 3 इलेक्ट्रॉन वोल्ट से। यहाँ पे 3 इलेक्ट्रॉन वोल्ट लिखना है तो लिख लो, क्योंकि हम लोग 3 इलेक्ट्रॉन वोल्ट की बात कर रहे हैं। देखो ये कोई पक्का नहीं है, नहीं तो पकड़ोगे मुझे, सर आपने तो पढ़ाया है 3 इलेक्ट्रॉन वोल्ट, बुक्स में तो इतना दिया उतने दिया। भैया ये फॉरबिडन एनर्जी गैप डिपेंड करता है मटेरियल के प्रॉपर्टी के ऊपर, उसकी प्रॉपर्टीज कैसी है क्या है सभी, ये एक अंदाज से मैं आर्बिट्रेरी वैल्यू बता रहा हूं ना, मैं आपको अप्रोच दे रहा हूं। फिलहाल मैं चैप्टर पे उतरा हूं नहीं, मैं जब उतरूंगा तब आपको राइट वैल्यू बताने वाला हूं। 3 इलेक्ट्रॉन वोल्ट से बैंड गैप कम है, मतलब बहुत ज्यादा भी नहीं बहुत कम भी नहीं, बिटवीन है। तो यहां पे अभी इलेक्ट्रॉन प्रेजेंट है हमारे वीबी बैंड में, ये एम्प्टी है समझो, ठीक है। अब जब एट 0 डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर दे दिया, ये टेम्परेचर आपका, तब ये इंसुलेटर बोल के काम करेगा। क्यों? क्योंकि इसको जंप मारना पड़ेगी, यहां पे इजीली नहीं जा सकता। कंडक्टर में से इजीली वीबी में से सीबी में इलेक्ट्रॉन जंप कर रहे थे, यहां पे है, यहां पे इलेक्ट्रॉन प्रेजेंट जंप कर सकते हैं, लेकिन उनके पास कोई एनर्जी नहीं है। 0 डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर पे क्या थर्मल एनर्जी मिलेगी? बिल्कुल नहीं मिलने वाली। इलेक्ट्रॉन सोचेंगे यार जाना तो चाहते हैं हम लोग, लेकिन कोई एनर्जी दे दे तो, तो हम लोग इजीली जंप कर पाएंगे वीबी में से सीबी में, मतलब वैलेंस बैंड में से कंडक्शन बैंड में जाने के लिए तैयार हैं हम लोग, लेकिन कोई आके मुझे एनर्जी दे दे तो हम लोग एनर्जी लेंगे, काइनेटिक एनर्जी से जंप करेंगे, सीबी में जाएंगे। लेकिन 0 डिग्री सेल्सियस पे ये खुद को महसूस करता है कि मैं इंसुलेटर हूं, मैं करंट फ्लो नहीं कर सकता हूं, समझे। लेकिन अगर एट रूम टेम्परेचर, जो भी आपको मानना है 20-25 रूम टेम्परेचर दे दिया, जैसे टेम्परेचर दिया तो इलेक्ट्रॉन को एनर्जी मिलेगी, इलेक्ट्रॉन जंप कर पाएगा। कहां से? वीबी में से सीबी में जंप कर सकता है। यहां पे जंप ही नहीं कर पा रहा था, बहुत ज्यादा गैप था, यहां पे गैप कम है।
अरे वाह, कंडक्शन बैंड में गए। जैसे गए वैसे मैंने यहां पे इलेक्ट्रिक फील्ड अप्लाई करके देखा। जैसे इलेक्ट्रिक फील्ड अप्लाई की तो यहां से पॉजिटिव से निगेटिव तरफ करंट फ्लो होने लगा, क्योंकि इलेक्ट्रॉन फ्लो कब हो सकते हैं? जब इलेक्ट्रॉन कंडक्शन बैंड में फ्री हो तब। इलेक्ट्रॉन फ्री हो तो करंट फ्लो होगा। तो एट अ रूम टेम्परेचर पे ये करंट फ्लो कर रहा है, और जो डिवाइस करंट फ्लो करता है उसको हम लोग कहते हैं कंडक्टर। वाह, मतलब भैया ये इंसुलेटर भी बोल के काम कर रहा है, और कुछ कंडीशन में मतलब कुछ एनर्जी, थर्मल एनर्जी देने के कारण वो कंडक्टर भी बोल के काम कर रहा है। मतलब मैं इसको क्या बोलूं, मैंने सोचा यार जीरो डिग्री सेल्सियस जब टेम्परेचर था तब मैं इंसुलेटर बोल रहा हूं इसको। जब मैंने देखा इसका टेम्परेचर कुछ बढ़ा दिया मैंने एक सफिशिएंटली जितना चाहिए उतना, ठीक है ना, रूम टेम्परेचर पे, तो मैंने देखा यार इसमें से तो करंट भी फ्लो हो रहा है। मतलब बोला यार ये तो ना तो कंडक्टर है ना इंसुलेटर है, ऐसी कौन सी कंडीशन से उसको बीच में नाम दे दूं। मैंने बोला एक काम करते हैं, ना कंडक्टर रखते ना इंसुलेटर, तो बीच वाला। तो हम लोग कहते ना कौन से मीडियम में पढ़ रहे हैं भैया आप, तो आप कहते हैं सेमी मीडियम। सेमी मतलब आधे अंग्रेजी आधे सब्जेक्ट मराठी में रहते, जैसे कि maths, English and then science English में, लेकिन बाकी की मराठी, हिंदी, हिस्ट्री, ज्योग्राफी जो भी सब्जेक्ट हो गया आपके टेंथ तक पढ़ा होगा ना आपने, तो मराठी में थे, मतलब आधे, इसलिए आधे को नाम लेने के लिए हम लोग सेमी वर्ड इस्तेमाल करते हैं। कंडक्टर तो है लेकिन सेमी कंडक्टर है, इसीलिए भैया इसका नाम रखा गया है सेमी कंडक्टर। बात समझ में आ रही है? सेमीकंडक्टर किसको बोलते हैं? ओके भैया ये सेमीकंडक्टर आ गया है तो हम लोग ने क्या कंट्रोल कर पा रहे। पहले क्या था, कंडक्टर पे कंट्रोल नहीं कर पाते थे हम लोग इलेक्ट्रॉन के ऊपर, यहां पे हम लोग कंट्रोल कर पाते हैं, जब चाहे सब कुछ कंट्रोल हमारे हाथ में आ गया सेमीकंडक्टर के कारण। पहले इसके पहले भी था वॉल बोल के, आपको पता नहीं था है ना, ट्रायोड कहते थे उसको, ठीक है, वो चीज हमारे पास नहीं है अभी फिलहाल में, हम लोग इस्तेमाल नहीं करते। तो सिंपल सिंपल चीजें पढ़ाऊंगा मैं, ज्यादा डिटेल डिटेल में नहीं जाना चाहता हूं। तो भी आपको अभी सेमीकंडक्टर क्या है समझ में आ गया। सेमीकंडक्टर न घर का न घाट का, बीच में का <laughs> नहीं, conductivity lies between the conductor and insulator, दोनों के बीच में, ना कंडक्टर है ना इंसुलेटर, ये ये बीच वाला है, इसलिए उसको सेमीकंडक्टर कहा गया है। अब रही बात, ठीक है, सेमीकंडक्टर, सेमीकंडक्टर में और टाइप्स है भैया, जो सेमीकंडक्टर है उसके और टाइप्स है। ये एक है एन टाइप, मैं तुरंत पढ़ा दूंगा, ज्यादा दिक्कत नहीं, और दूसरी है पी टाइप, ठीक है, शॉर्टकट चालू है। एन टाइप क्या है, तो एन टाइप में यहां पे ये सेमीकंडक्टर है, तो इसके आउटर मोस्ट सेल में फोर्थ इलेक्ट्रॉन हो, ऐसे पीरियोडिक टेबल में ज्यादा करके हम लोग इस्तेमाल करने वाले हैं सिलिकॉन एंड जर्मेनियम। इसके देखो सिलिकॉन में चौदह इलेक्ट्रॉन से चार आउटर में हो, इसके भी चार आते हैं, देख लेना आप लोग पीरियोडिक टेबल में, ठीक है ना, इसको सेमीकंडक्टर कहते हैं। ये इसमें भी प्योर इम्प्योर सेमीकंडक्टर होते हैं। प्योर मतलब जिसके आउटर सेल में चार इलेक्ट्रॉन्स हो उसको प्योर सेमीकंडक्टर कहा जाता है, और जिसके आउटर सेल में इसके आजू बाजू वाले, आजू बाजू वाले सर, हाँ, इसके चार के देखो नीचे तीन है और इसके बाद में पांच है। ये जो होते हैं ऐसे पीरियोडिक टेबल, है ना, आपको पता हो ना, आर्सेनिक मेरे ख्याल ऑस्ट्रेलिया पाकिस्तान सब भिखारी, ऐसा मत बोलना सर, ठीक है ना। तो ये देख लेना आप थर्ड और फिफ्थ पीरियोडिक टेबल में जो आते हैं ये रो में, तो वो देख लेना एलिमेंट्स वो है, वो भी ये प्योर सेमीकंडक्टर जिसका आउटर सेल में चार इलेक्ट्रॉन्स वो प्योर है, इम्प्योर तीन और पांच वाले, तीन जिसका आउटर सेल में तीन है और जिसके आउटर सेल में पांच है वो इम्प्योर सेमीकंडक्टर है। तो इसमें N type P type semiconductor पढ़ेंगे हम लोग, अब डिस्कशंस करेंगे। तो चलो आगे बढ़ रहा हूं मैं, सेमीकंडक्टर के एन टाइप और पी टाइप सेमीकंडक्टर क्या है। तो एक्चुअल में सिलिकॉन है, सिलिकॉन मैं शॉर्टकट में ले रहा हूं, जानबूझकर बोल रहा हूं मैं, शॉर्टकट है भैया। सिलिकॉन में चार है, देखो ये एक, ये दो इलेक्ट्रॉन्स, ये तीन, ये चार। ये चाहता है अपना ऑक्टेल कंप्लीट करने के लिए। जैसे कि मैंने एक तीन इलेक्ट्रॉन होने वाला एल्यूमिनियम है, थर्टीन है, पता है ना, दो आठ और ये तीन, तीन है। देखो यहां में क्या है, आ, तो देखो ये एल्यूमिनियम, ये यहां पे भी कर रहा है तैयार, पता है ना, ये एक एल्यूमिनियम का, ये एक, ये दूसरा एल्यूमिनियम का और ये एल्यूमिनियम का तीसरा। अरे और यहां पे एल्यूमिनियम का चाहिए था ऑक्टेल कंप्लीट करने के लिए, लेकिन नहीं है, नहीं है तो कौन है फिर, उसको कहते हैं होल। देखो होल, होल, देखो इलेक्ट्रॉन और होल, जहां से निकल जाती है कोई चीज तो यहां पे होल रहता है। और जैसे जमीन में खड्डा करो, मिट्टी निकालो तो खड्डा होता है, वैसे खड्डा ही हो, और इसके ऊपर पॉजिटिव चार्ज होता है, होल के ऊपर पॉजिटिव चार्ज, होल्स देखो बोलू तो बहुत ज्यादा होल्स, और इलेक्ट्रॉन के ऊपर जो है वो निगेटिव चार्ज है। बात समझ में आ रही है? तो यहां पे होल्स है, तो होल होने के कारण देखो अगर मैं इसको टेम्परेचर दे दूं तो ये जो कोवलेंट बॉन्ड कहते हैं इसको क्या कहते हैं, को कितने वर्ड लिख के देने वाले सर, कोवलेंट बॉन्ड कहते हैं। ये कोवलेंट बॉन्ड अगर ब्रेक होते तो कितने इलेक्ट्रॉन बाहर निकलेंगे, देखो एक दो तीन चार पांच छह सात। क्यों? क्योंकि सिलिकॉन के मैंने बोला था चार आउटर सेल के इलेक्ट्रॉन्स और एल्यूमिनियम के तीन, तो टोटल हो गए सात। लेकिन होल कितने हैं, ये इलेक्ट्रॉन की संख्या होगी आपके पास सेवन, और होल ये सात इलेक्ट्रॉन बाहर निकलने के कारण ये सात, देखो ये इलेक्ट्रॉन निकलेगा, यहां से इलेक्ट्रॉन निकल गया भैया, तो यहां पे होल होता है, मतलब यहां पे होल होगा, यहां होल होगा, यहां होल होगा, ये ऑलरेडी होल है, ये होल, ये होल, ये होल, आठ होल्स है।
बात समझ में आ रही है? इस इलेक्ट्रॉन बाहर निकलने के कारण यहाँ पे जो खड्डा तैयार होगा, होल्स बोलेंगे, वो होल्स होंगे सात, क्योंकि सात इलेक्ट्रॉन ब्रेक कर दिया मैंने, एनर्जी दी थी थर्मल, वो ब्रेक कर दिया। ब्रेक करने से इलेक्ट्रॉन बाहर आ गए, इलेक्ट्रॉन बाहर आने से यहाँ होल तैयार हो रहे, ये होल है सात, क्योंकि सात इलेक्ट्रॉन बाहर है और ऑलरेडी इलेक्ट्रॉन की एक कमतरता थी, वो भी होल्स है, तो ऐसे होल्स हो रहे एट, इलेक्ट्रॉन की संख्या है सात, होल की है आठ। मुझे बताओ किसकी संख्या ज्यादा है इसमें? होल्स की। किसकी? होल की। भैया ये वन क्यूबिक सेंटीमीटर में ten raised to twenty two electrons होता है, आ, मतलब बहुत छोटी, हम लोग बहुत माइक्रोस्कोपिक पढ़ रहे, बहुत डिटेल्स में पढ़ रहे, बात समझ में आ रही है? तो ये आपको लग रहा है एक ही ज्यादा, नहीं, बहुत लाखों करोड़ों ज्यादा है। तो होल्स की संख्या जो है, holes, numbers of hole is greater है, है ना, ग्रेटर मतलब होल की संख्या बहुत ज्यादा है। और होल के ऊपर जो चार्ज होता है कौन सा? पॉजिटिव, पॉजिटिव टाइप सेमीकंडक्टर है, इसलिए भैया इसका नाम हमने P type semiconductor, positive type semiconductor नाम रखा गया है। बात समझ में आ रही है? मतलब पॉजिटिव, पी टाइप मतलब क्या है? पॉजिटिव टाइप, उसमें होल की संख्या ज्यादा है। सर एन टाइप का एग्जांपल बताओ। एन टाइप में हम लोग लेने वाले हैं ऐसा एग्जांपल, फास्फोरस लो। फास्फोरस में पंद्रह इलेक्ट्रॉन्स है, मतलब पहले दो, दूसरे में आठ, पांच, आउटर मोस्ट सेल में पांच है, इसलिए इसको पेंटावैलेंट कहते हैं। और ये ट्राइवैलेंट भी कहते हैं इसको। क्या कहते हैं? कितना बोलेंगे सर, बहुत बोलने वाली चीज है ट्राइवैलेंट, क्योंकि तीन इलेक्ट्रॉन्स होते हैं। इसको एक्सेप्टर मतलब जरूरत है उसको, एक लगे, इसको एक्सेप्टर भी नाम है। कितना, जितना बोलूं उतना कम है भैया इस चैप्टर में, ठीक है। आप देखेंगे एन टाइप सिलिकॉन का या एल्यूमिनियम, जो भी एग्जांपल, सॉरी सिलिकॉन, सिलिकॉन या जर्मेनियम का, क्योंकि दोनों अच्छे मटेरियल है, बाकी कुछ नहीं। देखो सिलिकॉन का एक, ये दो चार है ना आउटर में, तीन और ये चार, वही शेयरिंग कर सकते हैं जो आउटर में है। यहां पे हम लोग ले रहे हैं अभी फास्फोरस एक, ये दो इलेक्ट्रॉन्स फास्फोरस का, ये तीसरा इलेक्ट्रॉन शेयरिंग कर रहा है कोवेलेंट बॉन्ड के लिए, और ये एक फ्री है भैया। अरे चार के साथ चार, एक फ्री है, क्योंकि पांच है ना, तो एक फ्री हो गया। अगर मैंने इसको टेम्परेचर दे दिया तो ये ब्रेक होंगे। ब्रेक होने से मुझे बताओ यहां पे होल्स कितने और इलेक्ट्रॉन्स कितने। तो देखो एक बात समझो, ये फ्री है तो यहां पे होल नहीं होगा। अगर ये बंधने वाला हो तो होल तैयार होता है ना। तो मैंने ब्रेक कर दिया, ब्रेक किया तो सिंपल सिलिकॉन के पास है चार और फास्फोरस के पास पांच। कितने हो रहे भैया? इलेक्ट्रॉन्स की बात कर रहा हूं, नौ हो रहे।
और होल्स कितने होंगे? जो बॉन्डिंग कर रहे हैं वहां होल तैयार होता है। इसको ब्रेक करो, देखो होल, एक होल, दो, तीन, चार, पांच, छह, सात, आठ, ये तो फ्री है, यहां पे होल नहीं होगा, मतलब आठ होल तैयार हो रहे। तो मेजॉरिटी किसकी है भैया? मेजॉरिटी चार्ज कैरियर यहां पे इलेक्ट्रॉन्स है, और इलेक्ट्रॉन्स के ऊपर जो चार्ज होता है वो निगेटिव होता है, इसलिए इसका नाम मैंने निगेटिव टाइप सेमीकंडक्टर रखा गया है। क्या? Negative type semiconductor, N type semiconductor, क्योंकि यहां पे इलेक्ट्रॉन की संख्या ज्यादा है, तो इसलिए इसको डोनर इंप्योरिटी भी कहते हैं। डोनर दे सकता है, ये एक्स्ट्रा है ना उसके पास, दे सकता है ये, इसको डोनर इंप्योरिटी, इसको एक्सेप्टर इंप्योरिटी, इसको पेंटावैलेंट भी कहते हैं। कितनी बात बोल रहे सर। अब इसको दोनों को जोड़ के हम लोग जो पढ़ने वाले पी टाइप और एन टाइप को सैंडविच किया गया है। देखो P type material, N type material. P में कौन होते हैं भैया? होल्स। एन में कौन होते हैं? इलेक्ट्रॉन की मेजॉरिटी चार्ज कर रही है। ऐसा नहीं कि इसमें होल्स नहीं होते, होते, लेकिन होल is minority और electron is majority charge carrier. मतलब लोग कहते हैं ना पी टाइप में क्या पूरे के पूरे पॉजिटिव होल ही होते, नहीं, इलेक्ट्रॉन होते हैं लेकिन माइनॉरिटी होते, कम होते हैं। तो पी और एन को दो मटेरियल को जोड़ दिया, उससे हम लोगों को पीएन जंक्शन डायोड मिला। कौन सा? PN junction diode. ये है हमारा पीएन जंक्शन डायोड। अब हमारे चैप्टर के इंट्रोडक्टरी लेक्चर के तरफ बढ़ रहे हैं हम लोग आगे आगे। पीएन जंक्शन, क्या ये पीएन जंक्शन डायोड है? समझ में आ गया कैसे? इसमें कौन है भैया? पॉजिटिव चार्ज, इसमें निगेटिव चार्ज। तो सर पूरे निगेटिव है क्या? नहीं, उसमें भी होते हैं। कौन? देखो ये है पी टाइप और ये है एन टाइप। पी टाइप में क्या है? पॉजिटिव। पी टाइप में क्या है? पॉजिटिव। और एन टाइप में क्या है? निगेटिव। लेकिन ध्यान रखना है कि इसमें भी कुछ कुछ इलेक्ट्रॉन्स होते हैं। देखो ये इलेक्ट्रॉन्स ऐसे होते हैं, यहां पे पॉजिटिव पॉजिटिव भी होते हैं, ऐसा नहीं है, लेकिन संख्या किसकी ज्यादा होगी? पॉजिटिव चार्ज की, इसमें निगेटिव चार्ज की। यही है पीएन जंक्शन डायोड। क्या ये पीएन जंक्शन डायोड? और ये यूनी डायरेक्शन ही करंट फ्लो करता है, यूनी डायरेक्शन करंट फ्लो करता है। क्यों करता है? तो इसलिए फॉरवर्ड और रिवर्स बायस पढ़ने वाले। नोट डाउन करना है तो कर सकते हैं भैया, मुझे आगे भी बढ़ना है और भी। मैं देखो पीएन जंक्शन समझ में आ गया, अभी कोई टेंशन है? मैंने बहुत शॉर्टकट मारने की कोशिश की है। ये पी है, एन है, इन दोनों को सैंडविच किया गया। इसमें भी डिफ्लेक्शन लेयर होती है बीच में, ठीक है। पी और एन टाइप में डिफ्लेक्शन लेयर होती है, उसको तोड़ने में जो पोटेंशियल लगता है उसको बैरियर पोटेंशियल कहते हैं। जैसे कि, अ, सिलिकॉन के लिए 0.7 इलेक्ट्रॉन वोल्ट लगता है 0.7 वोल्ट और जर्मेनियम में 0.3 वोल्ट इतनी एनर्जी लगती है, मतलब इतना वोल्टेज वेस्टेज जाता है। ठीक है, तो हम लोग फॉरवर्ड और रिवर्स बायस देखेंगे। देखो पी मटेरियल को, ठीक है, ये, ये पी है, ये एन है। पी टाइप मटेरियल को पॉजिटिव और एन टाइप मटेरियल को निगेटिव पोटेंशियल कनेक्ट करने से जो करंट फ्लो होता है यहां पे, उसको कहते हैं फॉरवर्ड बायस। कौन सा बायस है भैया? फॉरवर्ड बायस। आपके बुक्स में फॉरवर्ड रिवर्स बायस वर्ड है, ठीक है ना, फॉरवर्ड और रिवर्स बायस मतलब क्या होता है, यहां पे पॉजिटिव, इसमें कौन है? पॉजिटिव चार्ज, हमने देखा मेजॉरिटी है, माइनॉरिटी की नहीं कर रहा हूं मैं बात। और यहां पे इलेक्ट्रॉन क्या करते होंगे, उसको दबाते होंगे, देखो ना, रिपेल करते होंगे। ये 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 यहां पे एक डिफ्लेक्शन लेयर होती है, उसको तोड़ना बहुत जरूरी है। तोड़ने से ये इलेक्ट्रॉन जाएंगे और ऐसे फ्लो होंगे। देखो पॉजिटिव से निगेटिव से पॉजिटिव इलेक्ट्रॉन आते हैं और करंट, कन्वेंशनल करंट पॉजिटिव से निगेटिव। तो फॉरवर्ड बायस में करंट फ्लो होता है। क्या होता है? Current flow. मैं आपको ऊपर ऊपर वाली बात बता रहा हूं, पढ़ा रहा नहीं है मैं, क्योंकि ऑलरेडी आपको हुआ है। इसको फॉरवर्ड बायस में करंट फ्लो होता है, डायोड कंडक्ट हो रहा है, ऐसा कहते हैं, डायोड कंडक्ट होना, उसको कहते हैं क्लोज सर्किट भी कहते हैं। स्विच ऑन, ऐसी चीजें हम लोग वर्ड इस्तेमाल कर सकते हैं। मतलब इसमें से करंट फ्लो होना, स्विच ऑन होना, डायोड कंडक्ट होना, करंट फ्लो होना, सभी वर्ड इस्तेमाल सेम है। मतलब करंट फ्लो होना सिंपल, इसमें से जो भी चीज हो रही है एक्टिव चीज है, हो रहा है, इसमें से करंट फ्लो हो रहा है। रिवर्स बायस में क्या होता है, ये पी और ये एन, यहां पे पॉजिटिव चार्ज, यहां निगेटिव चार्ज, मेजॉरिटी इसलिए यहां पे निगेटिव टर्मिनल, यहां पे पॉजिटिव टर्मिनल, बैटरी कनेक्ट करो, क्या होगा, पॉजिटिव निगेटिव की तरफ अट्रैक्ट होंगे, निगेटिव पॉजिटिव की तरफ। इसमें होती है डिफ्लेक्शन लेयर, ये पहले डिफ्लेक्शन लेयर को बारीक करता है, ऐसे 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 तोड़ने की कोशिश करता है। यहां पे ये जो डिफ्लेक्शन लेयर है ये बन जाती है बड़ी ऐसे, और इसके कारण इलेक्ट्रॉन फ्लो नहीं होते, वेरी स्मॉल करंट फ्लो होता है, निग्लिजिबल। हम लोग बोलते हैं ना अर्थिंग जैसा, अर्थिंग लगी, जैसे कि कोई तार टंग पे रखो, देखो ऐसे चुन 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 होते रहता है, समझे। तो ये है भैया आपका रिवर्स बायस। रिवर्स बायस में current not flow, current flow होता नहीं है। डायोड यहां पे जो है आपका डायोड स्विच ऑफ है, स्विच ऑफ है ऐसे बोल सकते हैं, है ना। ओपन सर्किट कह सकते हैं, और क्या वर्ड है, ओपन सर्किट भी कह सकते हैं, मतलब इसमें से करंट फ्लो होता है, सिंपल। ये है रिवर्स बायस, ये है फॉरवर्ड बायस। बात समझ में आ रही है? मुझे आप लोगों को इससे यही बताना है कि डायोड का सिंबल होता है ये, डायोड का सिंबल ये है, मतलब इस डायोड को, इसको कहते हैं भैया एनोड और इसको कहते हैं कैथोड। ये है यूनी डायरेक्शन करंट फ्लो कर सकता है डायोड। अगर आपने यहां पे हायर पोटेंशियल लगाया, यहां पे लोअर पोटेंशियल लगाया तो ही करंट फ्लो करेगा, मतलब ये फॉरवर्ड बायस में होगा। या एनोड को हायर पोटेंशियल प्लस मतलब नहीं है, मैं इसके एग्जांपल देने वाला हूं, बहुत सारे बच्चे आज भी कंफ्यूज है, पॉजिटिव लगाया इधर निगेटिव, कैथोड को निगेटिव लगाया तो सर करंट फ्लो होता है क्या? नहीं, इसका मतलब यह है अगर आपने यहां पे जीरो रखा और यहां पे माइनस फाइव वोल्ट लगा, मुझे बताओ करंट फ्लो करेगा या नहीं करेगा? बिल्कुल करेगा भैया, क्योंकि माइनस फाइव से जीरो पड़ा है तो ये फॉरवर्ड बायस हो गया, समझे? समझ में आ रहा है? अगर किसी ने कहा है कि सर यहां पे माइनस फाइव यहां पे प्लस फाइव है, अब बताओ एनोड को हायर पोटेंशियल नहीं, ये लो है माइनस फाइव, कैथोड को प्लस फाइव है तो ये रिवर्स बायस, करंट फ्लो नहीं करेगा। बात समझ में आ रही है? यहां पे प्लस फाइव है, यहां पे जीरो वोल्ट है, अब बताओ करंट फ्लो करेगा क्योंकि ये हायर पोटेंशियल पांच और ये जीरो लो पोटेंशियल है, तो इसलिए करंट फ्लो करेगा। ये यूनि वन एक ही डायरेक्शन से करंट फ्लो करता है, ये उल्टा इधर से इधर नहीं करेगा, करंट फ्लो करने का ये डायरेक्शन करेक्ट है, ये गलत है। यही तो हमारे लिए बहुत बड़े फायदेमंद चीज हो रही है कि एक ही डायरेक्शन से करंट फ्लो होने से हम लोग चाहते हैं कि पॉजिटिव से निगेटिव, मतलब हायर टू लोअर पोटेंशियल से करंट फ्लो करे। तो एनोड को हायर पोटेंशियल होना चाहिए, ये कैथोड है इसका, देखो ये ट्रायंगल का बेस एनोड, इस पे हायर पोटेंशियल रहा और यहां पे लोअर पोटेंशियल रहा, ये जो ट्रायंगल का जो टॉप व्यू दिख रहा है वो लोअर होना चाहिए। हायर का लोअर का मतलब समझ में आ रहा है? किसी ने कहा कि चलो माइनस फाइव है, यहां पे बताओ सर माइनस टेन वोल्ट है, चलो आप बताओ भैया करंट फ्लो करेगा क्योंकि माइनस फाइव ये नंबर दिख रहा है छोटा लेकिन बड़ा है माइनस में, माइनस टेन वोल्ट लग रहा है आपको, बड़ा नहीं, नहीं ये छोटा नंबर है, तो ये करंट फ्लो करेगा, ये फॉरवर्ड बायस हो गया। किसी ने कहा है कि सर आप बताओ तो करंट नहीं फ्लो करेगा क्योंकि जीरो बड़ा है माइनस फाइव से, तो करंट नहीं फ्लो करेगा। ये बात समझ में आना चाहिए आपको, ठीक है, क्योंकि मैं यहां पे आप लोगों को बताने वाला रेक्टिफायर पढ़ाना है मुझे। फॉरवर्ड रिवर्स बायस की बातें समझ में आती होगी। ओपन स्विच कब कहते हैं, यहां पे ओपन स्विच कहेंगे, यहां पे क्लोज स्विच कहेंगे। तो ये थी बातें छोटी-छोटी। मैं बढ़ना चाहता हूं आगे आपके बुक्स में जो इंट्रोडक्टरी पार्ट दिया है उसके तरफ हम लोग। अब देखो एसी जो है ना, एसी हम लोगों को आज के इसमें ये क्यों कर रहे हैं हम लोग, हम लोगों को करना है एक्चुअली एसी इंटू डीसी, क्योंकि हमारे घर में जो आता है वो आता है एसी, और डीसी कुछ टीवी जैसे, चार्जर, मोबाइल का चार्जर जो है, ऐसे डिवाइस डीसी पे चलते हैं। सर फिर एसी क्यों तैयार करते हैं? जैसे कि हम लोग हमारे यहाँ पे देखो विंड एनर्जी से एसी तैयार करते हैं, पता है आप लोगों को, बड़े बड़े फैंस होते हैं, या कोई डैम्प होता है, डैम्प में ऊपर से टर्बाइंस लगाते हैं, नीचे चक्र होता है वहां पे, और वहां से इलेक्ट्रिसिटी पैदा करते हैं, वो एसी होती है। एसी हमारे पावर सप्लाई से हमारे घरों में आती है। वो क्यों करते हैं ऐसे? क्योंकि भैया वो सस्ती होती है, एसी सस्ती होती है, कम दाम होता है उसका। हमारे घरों में जो बिल का जो चार्ज आता है बहुत कम होता है। डीसी से, डीसी मतलब बैटरी, देखो हमारे छोटा सेल होता है ना, दस रुपए का मिलता है, पता है ना कितना छोटा सेल है यार, उसके ऊपर बड़ा डिवाइस भी नहीं चलता है। हमारे गाड़ी में, गड्डी में भी बैटरीज होती है, महंगी होती है, पता है ना आपको, हजारों रुपए में होती है। या इन्वर्टर की बैटरी देखो कितनी, बहुत महंगी, दस हजार बारह हजार की होती है। मतलब डीसी जो है वो बहुत महंगे डिवाइसेस है, और ये जो है सस्ता होता है। एसी का बिल देखो आपको यार बहुत कम आता है, कितने बड़े बड़े लाइट जलाते हो, एसी जलाते हो, ये करते हो, तो बहुत कम होता है बिल्स का। तो इसीलिए हम लोग एसी को डीसी कन्वर्ट करना चाहते हैं हमारे घरों में, जो कि हम लोग ज्यादा महंगा कोई डिवाइस में इस्तेमाल नहीं करना चाहते हैं, इसीलिए, ठीक है। और एसी को, एसी कैसी होती है, तो एसी जो है ये इसको एसी कहते हैं, अल्टरनेटिंग कराना। और डीसी जो होता है ये डायरेक्ट, देखो डायरेक्ट, ये नीचे से हो सकता है या ऊपर से, पॉजिटिव इसलिए ऊपर से निकाला, नीचे से भी हो सकता है, ये पॉजिटिव निगेटिव। और यहाँ पे हम लोग जो एसी इस्तेमाल करते हैं भैया, वो जो वोल्टेज होता है 230 वोल्टेज, 220 भी होता है, कुछ बुक्स में लिखा भी है, ठीक है। और जो फ्रीक्वेंसी होती है 50 हर्ट्ज, मतलब एक सेकंड में वो 50 बार, देखो एक सेकंड में एक, ये दूसरी वो, ये तीसरी, ऐसे 50 साइकिल्स होती है। ये है हमारी इंडिया की, इंडिया में इस्तेमाल की गई है, ये है इसका वोल्टेज और ये इसकी फ्रीक्वेंसी एसी की। मैं बात किसकी कर रहा हूं, एसी की बात कर रहा हूं। और बहुत सारे गैजेट है ऐसे हमारे घरों में जो डीसी पे चलते हैं, इसलिए हम लोगों को कन्वर्ट करना है एसी इंटू डीसी। इसीलिए आज हम लोग जो डायोड पढ़ रहे हैं, बेसिक बोर हो रहा है आ, सर कितना बोर करेंगे यार, थोड़ा ये चैप्टर जो है ना थेरोटिकली है, समझे। तो एसी इंटू डीसी करने का क्या तरीका है हमारे पास, इस चैप्टर में हम लोगों को ज्यादा देखना है, इसके लिए क्या-क्या करना पड़ेगा। तो बात समझ में आ रही है, एसी इंटू क्या करना है, डीसी। इसके लिए क्या करते हैं, इसका जो नाम है डिवाइस का, उसका नाम है भैया क्या, रेक्टिफायर नाम का डिवाइस है। रेक्टिफायर का जो डिवाइस नाम ही हमारा चैप्टर का डिवाइस, तो एक रेक्टिफायर नाम का डिवाइस इस्तेमाल करेंगे। तो पहले हमारे घरों में कैसे एसी आती है और कैसे डीसी होती है, एक ब्लॉक डायग्राम से देखेंगे, मतलब ओरिजिनल डायग्राम नहीं, ब्लॉक। किसी का घर है, हाँ घर कैसा होता है, ऐसा होता है, अरे इसमें क्या क्या है कुछ नहीं पता, बस घर ऐसा होता है डब्बा, या हमने हमने ऐसा ट्रायंगल जैसा घर बांधा है यार, कंस्ट्रक्शन, बस ये हो गया आपका ब्लॉक डायग्राम, है ना। ओरिजिनल डायग्राम हम लोग बाद में पढ़ेंगे, बाद में डिस्कशन होगा, तो पहले आप लोगों को डायग्राम ड्रॉ करके देने वाला हूं मैं, ताकि आपको पता लगे। उसके बाद में पढ़ेंगे हम लोग कि ब्लॉक डायग्राम क्या है। जो भी हमारे घर में एसी मेन, एसी से आ रहा है, एसी मेन से जो आ रहा है वो 230 वोल्ट है और 50 हर्ट्ज की फ्रीक्वेंसी से हमारे घर में जो भी यहाँ पे आरएमएस वैल्यू बोलते हैं इसको, एक्चुअल में हमने पढ़ा है इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन, एसी सर्किट, याद है ना। तो यहां पे है हमारा ये एसी आ रहा है। एक बात ट्रांसफार्मर पढ़ा है, ट्रांसफार्मर का काम होता है ज्यादा वोल्टेज से कम वोल्टेज करना या कम वोल्टेज से ज्यादा, उसको कहते हैं step up and step down. अपने घरों में अगर ज्यादा वोल्टेज चाहते हो तो स्टेप अप ट्रांसफार्मर इस्तेमाल करते हैं। कहां पढ़ना पड़ेगा यार आपको इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन में, ठीक है ना। अगर कम चाहते हो तो स्टेप डाउन करते, बात समझे ना। तो यहां पे एक ट्रांसफार्मर के लिए ऐसे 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 निकालते हैं हम लोग, याद है ना कुछ, ठीक है, ये डिवाइस याद होना चाहिए। चलो तो यहां पे हम लोग आपके बुक्स के हिसाब से डायग्राम निकालेंगे, ठीक है। यहां पे ये ट्रांसफार्मर इस्तेमाल करें। ट्रांसफार्मर का काम समझ में आ रहा है आप लोगों को? ट्रांसफार्मर का काम क्या है, तो वोल्टेज को कम ज्यादा करके देना। देखो ये है हमारा ट्रांसफार्मर डिवाइस है, इसका काम है वोल्टेज को बढ़ाना या तो कम करके देना, ये काम है इसका ट्रांसफार्मर का, समझे? कोई टेंशन है? उसके बाद में देखो मेरा काम सबसे पहले समझ लो, ये जो है ना एसी है, इसको एसी कहते हैं, मुझे डीसी करना है, डायरेक्ट करंट। देखो ये डायरेक्ट करंट है, ये डायरेक्ट करंट करना है, स्मूथ लाइन ये इसकी है। तो मैंने सबसे पहले डायोड रेक्टिफायर इस्तेमाल किया है, यहां पे ऐसे कनेक्ट किया है, ऐसे डाल सकते हैं। यहां पे एक डब्बा लगाना है मुझे, ब्लॉक डायग्राम है ना मेरी, ये ब्लॉक, तो डायोड रेक्टिफायर मतलब रेक्टिफाई करेगा, मतलब उसका काम होता है, यही डायोड हम लोगों को काम आ रहा है एसी टू डीसी करने के लिए। लेकिन मैं जो यहां पे जो इस्तेमाल कर रहा हूं ना, ये एसी ये है, जूम जूम, समझे? ये जो एसी आपका, जो आपके घरों में जो आया था, ये एसी का एसी है, ट्रांसफार्मर का काम कुछ नहीं होता। ट्रांसफार्मर का यही काम है, जैसे कि आपको 500 वोल्ट आ रहा था, आपको चाहते हो 200 वोल्ट तो 200 ले सकते हो, उसको कहते हैं हम लोग स्टेप डाउन, स्टेप डाउन, ठीक है ना। और जो 200 है तो उसको आपको 300 करना है, बढ़ाना है, तो स्टेप अप कहते हैं, ठीक है ना। ये काम कर रहा है, मतलब जो आ गया वही है, एसी का एसी है। ओके सर, ये रेक्टिफाई काम कर रहा है यहां पे, ये रेक्टिफाई काम कर रहा है डीसी, डीसी, लेकिन ये रिपल फैक्टर दे रहा है, ऐसे है एक साइड में पॉजिटिव, एक ही साइकिल दे रहा है, ठीक है, ये पॉजिटिव है निगेटिव साइकिल है, तो पॉजिटिव वाली जो साइकिल से वो दे रहा है, देखो ये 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 दे रहा है, लेकिन मुझे स्मूथ करना है इसको, तो इसके कारण यहां पे हम लोग और एक डिवाइस कनेक्ट करेंगे, जो कि डिवाइस है आगे बढ़ने वाला है, जो डायोड का काम है एसी इंटू डीसी करना, लेकिन वो प्योर नहीं देता है। प्योर मतलब जैसे कि चाय होती है, हमारे चाय में पत्ती होती है, तो क्या पी सकते हैं क्या? चाय तो बन गई, लेकिन उसको हम लोगों को क्या करना पड़ता है, छानना पड़ता है ना। तो इसके लिए हम लोग एक फिल्टर लगाते हैं। क्या लगाते हैं भैया? ठीक है, एक फिल्टर लगाएंगे हम लोग इसको। तो इसको फिल्टर लगाना है, देखो ये ब्लॉक डायग्राम है, फिल्टर क्या है, पढ़ने वाला है फिल्टर। फिल्टर का काम क्या होगा, इसको स्मूथ बनाने की कोशिश करेगा। तो देखा हमने कि यहां पे भी स्मूथ बन रहा है, लेकिन इतना अच्छा स्मूथ नहीं बना है, देखो अभी भी स्मूथ नहीं बना है अच्छे। बात समझ में आ रही है? फिल्टर तो लगाया है मैंने आपके बुक्स के हिसाब से, जो फिल्टर है, फिल्टर लगाने से मुझे जो मिला है, देखो थोड़ा सा मिल रहा है, लेकिन इतना अच्छा नहीं, देखो थोड़ा थोड़ा मिला, थोड़ा समझ में आ रहा है आपको। इसके बाद में मैंने क्या किया, मैंने बोला यार उसको तो मुझे बहुत स्मूथ लाना है, ऐसे कंटिन्यूस लाइन, ऐसे स्मूथ लाइन लाना है। उसके लिए मैंने एक वोल्टेज रेगुलेटर लगाया है। क्या लगाया है? वोल्टेज रेगुलेटर, ठीक है। और इस पे लगाने के बाद मैंने देखा कि मेरा जो आंसर है वो स्मूथ मिल रहा है, स्मूथ डीसी मिल रहा है अभी। मतलब मुझे ये बताना है भैया कि इसको स्मूथ लाने में ओनली डायोड ही नहीं काम करता है, उसके आगे भी और थोड़ा, हाँ डायोड का मेन रोल है क्या, एसी इंटू डीसी करना, मतलब वो डीसी देने की कोशिश कर रहा है, लेकिन जैसे चाय बने तो चाय डायरेक्ट नहीं पीते हम लोग, चालनी से छालते हैं उसको, तो देखा मैंने तो भी कुछ रह गए, तो उसको और अच्छी तरह से करना है तो एक वोल्टेज रेगुलेटर लगाया है, और इस वोल्टेज रेगुलेटर के कारण और उसके अंदर बाद में आपको दिखाई दे रहा है मुझे, मुझे ये लोड रेजिस्टेंस लगाते हैं, और वहां पे लोड रेजिस्टेंस में आउटपुट मिलता है। दिख रहा है ना आपको, कोई टेंशन तो नहीं भैया? हाँ, ये लगाते हैं वोल्टेज रेगुलेटर, इससे आपको डीसी प्योरली मिलता है। मतलब मैंने दिया था क्या, हमारे घर में क्या आ रहा है, एसी मेन, हमारे मीटर होते हैं ना, वहां पे एसी मेन आ रहा है, उसमें 230 वोल्टेज है, 50 हर्ट्ज की फ्रीक्वेंसी है, आरएमएस वोल्टेज होता है। ये वर्ड आपको वहां मिलेगा, electromagnetic wave, electromagnetic induction. Transformer लगा है, मुझे जितना वोल्टेज चाहिए उतना बढ़ाना है तो बढ़ा सकते हैं, कम है तो कम। बाद में मैंने बोला इसी को मुझे देखो एक ही फॉर्म पॉजिटिव साइकिल ला रहा हूं मैं एक कोई, तो उसके बाद में उसको फिल्टर लगा, कैपेसिटर लगाते फिल्टर में, ठीक है।
तो काम करता है फिल्टर का, ठीक है, पाई टाइप फिल्टर भी कहते हैं, अलग अलग होते हैं, मैं इलेक्ट्रॉनिक्स पढ़ाता हूं इसलिए मुझे डिटेल में पता है, ठीक है। उसको और मैंने स्मूथ करने की कोशिश की तो वोल्टेज रेगुलेटर लगा के मैंने एसी था क्या, एसी मिला क्या है मुझे, डीसी। तो भैया एसी इंटू डीसी करने का काम कर रहा हूं, मतलब एक कन्वर्जन कर रहा हूं एसी टू डीसी। तो एक ऐसा ही डिवाइस है हमारे पास, कौन सा, रेक्टिफायर। वो अगले लेक्चर में हम लोगों को डिस्कस करना पड़ेगा, इस लेक्चर में तो पॉसिबल नहीं है। लेकिन ये है आपकी ब्लॉक डायग्राम। क्या है ये? Block diagram of simple rectifier circuit respect to output waveform, describe the waveform करने के लिए, मतलब ब्लॉक। देखो भैया, पहले भी कम्युनिकेशन नाम का जो चैप्टर था ओल्ड सिलेबस में, उसमें एक ब्लॉक डायग्राम रहती थी। क्या रहती थी? ट्रांसमिशन करने के लिए, डेटा कैसे ट्रांसमिशन होता है। वैसे इस साल में आपको ये डायग्राम दो मार्क के लिए पूछेंगे, लेकिन आपको डायग्राम और ये लेबलिंग, ये transformer, diode, rectifier, filter, output voltage, ये सभी डायग्राम के हर फैक्टर इंपॉर्टेंस होगा। अगर आप लोगों को दो मार्क चाहिए, बोर्ड में ऐसा सवाल आता है, जाके जांच लेना कोई भी ओल्ड बुक्स का जो क्वेश्चन पेपर है, block the diagram of communication system question देखो, मैक्सिमम टाइम क्वेश्चन पेपर में है। वैसे इस साल में 2021 वाले जो बच्चे एग्जाम दे रहे हैं उनके लिए इंपॉर्टेंट चीज मायने कर रहे हैं, और जो थ्योरेटिकली है वो चीजें मैंने पढ़ाई आपको, ठीक है। कल मैं आपको PN junction diode as a rectifier, जो डायोड है ना ये एज ए रेक्टिफायर बोल के कैसे काम करने वाला है, इसके ऊपर हमारा लेक्चर आगे वाला मिलने वाला है। मुझे पता है मैंने Introduction थोड़ा लंबा चौड़ा लिया है, मजबूरी का नाम महात्मा गांधी है भैया, काम तो करना ही पड़ेगा क्योंकि नॉलेज होना बहुत जरूरी है। कल हम लोग एक्चुअल में चैप्टर के ऊपर जो सही कंटेंट है उसको आगे बढ़ाएंगे और बहुत मजा आने वाला है। इसलिए बच्चों आप लोगों को अपने जितने दोस्त दुश्मन, <laughs> ठीक है ना, फेसबुक इंस्टाग्राम जहां जहां शेयर कर सकते हो वीडियोस को ज्यादा शेयर करना है, ताकि लिंक करना है, क्योंकि बच्चे ज्यादा जोड़ गए तो ज्यादा एनर्जी मिलेगी और मुझे सीईटी का कोर्स भी स्टार्ट करना है। तो चलो बच्चों, मैं सभी को पढ़ाई करने के लिए मैं आपको बेस्ट लक देता हूं और साथ में नए तो शेयर करना है, लाइक करना है और सब्सक्राइब भी करना है। चलो thank you and best luck for your study.